Good morning student, this is your English session. Previous English session में मैंने आपको ओ साउंड तक क्लियर करा दिया था। I hope आपको वो सभी साउंड समझ आ गए हों, ए ई आई ओ। आज हम सीखेंगे हमारा नेक्स्ट वॉवल, या हम कह सकते हैं sound, next sound, sound U. Sound vowel U. U का फोनिक साउंड है अ। तो आज हम you vowel से थ्री लेटर वर्ड सीखेंगे सी वी सी फॉर्मेट में। अभी हमारे पास है टू लेटर वर्ड्स। You का फोनिक साउंड है अ, अ, प, अप, अ, ट, अट, अ, ग, अग, अ, ब, अब, अ, न, अन। तो ये थे हमारे टू लेटर वर्ड्स। अब हम सी वी सी फॉर्मेट से थ्री लेटर वर्ड्स बनाएंगे अ, प, अप को यूज़ करते हुए। सी, सी का फोनिक साउंड है क, अ, प, क, अप, कप। मैंने आपको बताया यू का फोनिक साउंड है अ और पी का फोनिक साउंड है प, तो ये दोनों मिलके बने अ, प। तो दे, अब हमें इसे अप ही रीड करना है। तो सी का फोनिक साउंड है क, क, अप, कप, क, अप, कप, प, अप, पप। स, एस का फोनिक साउंड है स, अप, सप। डी का फोनिक साउंड है ड, ड, अप, डप। ये थे हमारे थ्री लेटर वर्ड्स जिनमें हमने अप के टू लेटर वर्ड्स का यूज़ करके थ्री लेटर वर्ड्स बनाए। अब देखते हैं हमारा next two letter words. अ, टी का फोनिक साउंड है ट, अ, ट, अट। अब अट को यूज़ करके हमें थ्री लेटर वर्ड्स की फॉर्मेशन करनी है। न, एन का फोनिक साउंड है न, अट, नट। इनको हम एक साथ ही पढ़ेंगे। यू का फोनिक साउंड अ है और टी का फोनिक साउंड ट है, तो ये बन गया अट। और न का, एन का फोनिक साउंड है न, न, अट, नट। सी, सी का फोनिक साउंड है क, अट, कट। ह, एच, एच का फोनिक साउंड है ह, ह, अट, हट। हट मीन्स झोपड़ी, आपको पता होगा। नेक्स्ट है बी बी का फोनिक साउंड है ब ब, अट, बट। ये थे हमारे three letter words. Next two letter words देखते हैं। यू का फोनिक साउंड अगेन अ और जी का फोनिक साउंड ग, अ, ग, अग। अब अग को यूज करते हुए हमें थ्री लेटर वर्ड्स बनाने हैं। एम एम का फोनिक साउंड है म म, अ, ग, मग, म, अग, मग। जे जे का फोनिक साउंड है ज ज, अग, जग। बी बी का फोनिक साउंड है ब ब, अग, बग। भग एक तरह का इंसेक्ट है, आपने देखा होगा, बग। नेक्स्ट है एच एच का फोनिक साउंड है ह ह, अग, हग। हग मीन्स गले मिलना। नेक्स्ट हमारा टू लेटर वर्ड्स है अ, ब, अब। तो अब को यूज करते हुए हम थ्री लेटर वर्ड्स बनाएंगे। देखते हैं। टी टी का फोनिक साउंड है ट, अ, ब, ट, अब, टब। नेक्स्ट सी सी का फोनिक साउंड है क, अ, ब, कब। क, अब, कब। मैंने आपको बताया था जीके में टाइगर, लॉयन, इनके बच्चों को कहते हैं कब। र, आर का फोनिक साउंड है र, र, अ, ब, रब। रब मीन्स रगड़ना। एच एच का फोनिक साउंड है ह ह, ब, हब। नेक्स्ट देखते हैं यू यू का अगेन फिर से अ है फोनिक साउंड और न, एन का फोनिक साउंड है न। अ, न, अन। तो अब हम अन को यूज करके थ्री लेटर वर्ड्स बनाते हैं। थ्री लेटर वर्ड्स की फॉर्मेशन करेंगे। एस एस का फोनिक साउंड है स स, अन, सन। सन जिसे सूरज कहते हैं, स, अन, सन। एफ एफ का फोनिक साउंड है फ, अन, फन। फन मीन्स मज़े करना, एंजॉय करना। आर आर का फोनिक साउंड है र र, अन, रन।
रन मीन्स दौड़ना। बी बी का फोनिक साउंड है ब ब, अन, बन। बन मीन्स एक तरीके की ब्रेड जिसे हम खाते हैं, उसे हम कहते हैं बन। तो ये थे हमारे you vowel के थ्री लेटर वर्ड्स। पहले हमने टू लेटर वर्ड्स देखे और उनसे हमने थ्री लेटर वर्ड्स की फॉर्मेशन की। I hope आपको समझ आ गए हों। तो अब बात करते हैं आपके होमवर्क की। स्टूडेंट्स, आपको इसी तरीके से, मतलब मैंने तो आपको ये समझाया, बट आपको वॉवल you के वर्ड्स अपनी इंग्लिश नोटबुक में नोट डाउन करने हैं और साथ ही साथ आपको इनको रीड करना है, इनकी प्रैक्टिस करनी है। कप, पप, सप, डप, इन सभी को आपको रीड आउट करना है और इनकी प्रैक्टिस करनी है और ध्यान साथ ध्यान रखना है आपको कि आपको इन्हें इंग्लिश नोटबुक में नोट डाउन भी करना है। पर होमवर्क करने से पहले डेट मेंशन करना ना भूलें। ये था हमारा इंग्लिश होमवर्क। हम फिर मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में वॉवल you की एक डिफरेंट वर्कशीट के साथ। तब तक आप ये सभी वर्ड्स लर्न कर लीजिए। हम फिर मिलेंगे। Bye bye.